हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, कैसे हो आप सभी। मैं आपका दोस्त Dinesh saini स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों आज का ये जो वीडियो है 11th class की English Literature की जो बुक है Wovenwords, उसमें से जो poetry सेशन, सेक्शन है दोस्तों उसका अपन बना रहे हैं। तो आज जो अपन poetry पढ़ने वाले हैं मेरे प्यारे बच्चों, वो poetry पढ़ने वाले हैं The Peacock. और The Peacock जो है दोस्तों किसकी लिखी हुई है? ये लिखी हुई है Sujata Bhatt की। तो अपन देखते हैं कि दोस्तों Sujata Bhatt जो है, अ, Sujata Bhatt was born in 1956। तो Sujata Bhatt का जो जन्म कब हुआ था दोस्तों? 1956 में हुआ था। Was educated in the USA and now live in Germany. वो कहाँ पर पढ़ी थी दोस्तों? यूएसए में पढ़ी हुई है और अभी वो कहाँ पे रह रही है? जर्मनी में रह रही है। She won, she won the Commonwealth Prize for the Asian section for her collections of poem. तो इनको दोस्तों प्राइज भी मिला हुआ है। ब्रूनिज्म, uh, 1988, ब्रूनिज्म नाम का इनका एक कलेक्शन था दोस्तों पोइम्स का, वो पब्लिश हुआ था। वो पब्लिश कब हुआ था? 1988 में हुआ था। From which The Peacock is taken. और ये जो पीकॉक अपनी पोइम है ये कहाँ से ली, ली हुई है दोस्तों? ब्रूनिज्म से ली हुई है। ये क्या था दोस्तों? poetry का कलेक्शन था। From which the, The Peacock is taken. Two other books of poems by her are, उस, उनकी जो, अ, इम्पोर्टेंट दो और बुक है दोस्तों वो भी पोइम्स की है, और वो कौन कौन सी है? मंकी शैडो है जो कि 1991 में पब्लिश हुई थी, एंड द, अ, स्टिंकिंग रोज है जो कि 1994 में रिलीज हुई थी। She has also translated, uh, Gujarati poetry into English. और इन्होंने क्या किया था दोस्तों, गुजराती poetry को भी, अ, गुज-, क्या किया था इन्होंने, इंग्लिश में ट्रांसलेशन इनका किया था। तो चलते हैं दोस्तों, बात करते हैं अपनी poetry की कि, अ, अपनी poetry जो है दोस्तों कैसी है और इसका टेक्स्ट क्या है, अपन इसके एक्सप्लेनेशन पर चलते हैं। तो, अ, अपन देखते हैं दोस्तों इसका पहला स्टेंजा क्या है। ओके, इसका पहला स्टेंजा है दोस्तों, his loud sharp call seems to come from no nowhere. कि, अ, इसकी जो आवाज़ है ये किसके बा-, हिज जो है दोस्तों किसके लिए लगाया गया है यहाँ पर? हिज लगाया गया है दोस्तों पीकॉक के लिए। कि हिज लाउड शार्प कॉल, कि उसकी जो आवाज़ है, मतलब किसकी आवाज़ है, अ, पीकॉक की जो आवाज़ है दोस्तों, सीम्स टू कम, वो आती हुई प्रतीत हो रही है फ्रॉम नो वेयर, लेकिन Sujata Bhatt को वो क्या है दोस्तों दिखाई नहीं देता कि वो आवाज़ जो है किस तरफ से आ रही है। Then कि उसके बाद a flash of turquoise, turquoise क्या होता है दोस्तों, ब्लू ग्रीन जो है एक पत्थर के समान होता है, जो अपन मोर की पंख देखते हैं उसके बीच में होता है ना दोस्तों, उस, उसको क्या कहते हैं, टर्कोइज कहते हैं। Then a flash of turquoise in the peepal tree, the slender neck arched away from you एज ही डिसेंड्स, डिसेंड्स का मतलब होता है दोस्तों नीचे की ओर आना। तो इतने में ही पोइटेस Sujata Bhatt को क्या दिखाई देता है दोस्तों, ए, फ्लैश का मतलब होता है एक फ्लैश पड़ना, मतलब एक झलक पड़ना, उनकी एक झलक पड़ती है कहाँ पर, टर्कोइस पर, इन द पीपल ट्री, और जो मतलब आ, उस पीकॉक पर पड़ती है, उस पीकॉक की टेल पर पड़ती है, ठीक है। और वो जो पीकॉक है दोस्तों वो कहाँ पर है, पीपल ट्री पर है। The slender neck arched away from you as he descends, लेकिन जैसे ही वो नीचे की ओर उतरता है, डिसेंड करता है दोस्तों, और स्लेंडर का मतलब होता है दोस्तों टेंडर, कोमल, नेक का मतलब होता है गर्दन, और आर्च का मतलब होता है दोस्तों घुमावदार। तो वो अपनी घुमावदार गर्दन को क्या है दोस्तों लिए हुए तुमसे क्या हो जाता है, अवे हो जाता है, दूर हो जाता है। And as he dart away, कि जैसे ही वो तुमसे दूर जा रहा होता है, जैसे ही वो पीकॉक तुमसे दूर जा रहा होता है, a glimpse of the very end of his tail, तो आपको क्या दिखाई पड़ती है, उसकी जो पूंछ जो होती है उसका छोर की जो आपको झलक जो है दिखाई पड़ती है। ग्लिम्स, ग्लिम्स का मतलब होता है प्यारे बच्चों झलक। चलते हैं अपन नेक्स्ट स्टेंजा पे और नेक्स्ट स्टेंजा देखते हैं। हाँ, आई वॉज टोल्ड, कि मुझे बताया गया था या फिर मुझे कहा गया था, that you have to sit in the veranda, आपको कहाँ पर बैठना है, वरांदे में बैठना। वरांदा क्या होता है दोस्तों, अपने मतलब बैठने की जगह होती है घर पर, उसे अपन क्या कहते हैं, वरांदा कहते हैं। एक छोटा स्पेस होता है, खाली स्पेस होता है, उसे अपन क्या कहते हैं, वरांदा कहते हैं। आई वॉज टोल्ड, अब जो पोइटेस है दोस्तों इनको कहा गया था, क्या कहा गया था, that you have to sit in the veranda, आपको कहाँ पर बैठना है, वरांदे में बैठना है। एंड रीड ए बुक, आपको क्या करनी है, एक बुक को रीड करना है। Preferably one of your favourites, कि आपको कौन सी बुक पढ़नी है दोस्तों, जो आपकी फेवरेट बुक है वो आपको लेनी है, वो लेकर आपको वरामदे में बैठकर क्या करनी है मेरे प्यारे बच्चों, पढ़नी है। विद ग्रेट कंसंट्रेशन, तो ये बात किसको कही गई थी, पोइटेस को कही गई थी कि भाई आपको एक बुक लेनी है जो आपकी सबसे फेवरेट बुक हो वो लेनी है, और उसके बाद आपको वरांदे में बैठना है और उस बुक को क्या है, फुल कंसंट्रेशन के साथ आपको पढ़ना है, रीड करना है। The moment you begin to live inside the book, कि मतलब ये हुआ लिव इनसाइड द बुक का मतलब है दोस्तों जब आप बुक में पूरी तरीके से खो जाओगे, द मोमेंट कि उस क्षण, you began to live inside the book, कि उस वक्त जब आप बुक मर बुक में पूरी तरीके से खो जाओगे, a blue shadow will fall over you, कि एक जो ब्लू परछाई है दोस्तों, एक नीले कलर की शेडो जो है, परछाई जो है, वो तुम्हारे ऊपर से गुजरेगी, मतलब पोइटेस के ऊपर से गुजरेगी।
The wind will change direction, कि जो हवा है जब वो परछाई तुम्हारे ऊपर से गुजरेगी तो क्या होगा दोस्तों, ये जो हवा है ये इसका इसकी जो डायरेक्शन है दोस्तों, दिशा है, वो क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। The steady hum of bees in the bushes nearby will stop. Bushes का मतलब होता है दोस्तों झाड़ियाँ, और झाड़ियों में से जो आवाज़ें आ रही है, जो आस पड़ोस में जो झाड़ियाँ हैं, जिस वरांदे में आप बैठे हो उसके आस पड़ोस में कुछ झाड़ियाँ हैं, वहाँ पर मधुमक्खियाँ हैं और उनके भिन भिनाने की जो आवाज़ आ रही है दोस्तों वो भी क्या हो जाएगी, रुक जाएगी, विल स्टॉप. तो कहने का मतलब ये है कि पोइटेस को कहा गया है कि आपको वरांदे में बैठना है, एक बुक पढ़नी है और वो भी फुल कंसंट्रेशन के साथ। जब आप बुक में पूरी तरीके से खो जाओगे तो अचानक से क्या होगा, आपके ऊपर से एक ब्लू परछाई जो है दोस्तों गुजरेगी। तो जिस वक्त ये ब्लू परछाई गुजरेगी उस वक्त क्या होगा दोस्तों, हवाएं जो है वो अपनी डायरेक्शन चेंज कर लेगी, दिशा दिशा बदल लेगी। And the steady hum of bees की जो मधुमक्खियों की भिनभिनाहट आस पड़ोस की झाड़ियों से आ रही है वो भी क्या हो जाएगी, स्टॉप हो जाएगी। चलते हैं आगे।
तो फिर क्या होगा दोस्तों, वो पास में जो बैठी हुई कैट है, जो सोई हुई कैट है, वो भी क्या हो जाएगी, अवेक हो जाएगी, जग जाएगी एंड स्ट्रेच और अंगड़ाई लेगी। Something has broken your attention, तो आपको पता चलेगा कि किसी भी किसी चीज़ ने क्या कर दिया है, आपके अटेंशन को तोड़ दिया है, भंग कर दिया है। And if you look up in time, अगर आप समय रहते देख लेते हो, you might see, तुम देख पाओगे, The Peacock टर्निंग अवे, एक मोर को दूर जाते हुए, पलटते हुए, as he gathers his tail, जैसे ही वो अपनी पूंछों को क्या करेगा दोस्तों, इकट्ठा करेगा। जब अपन देखते हैं जब कोई पीकॉक बैठता है तो वो क्या करता है दोस्तों, अपने पंखों को समेट लेता है। तो ये कहना चाह रहा है कहना चाह रहे हैं कि जैसे ही जो पीकॉक होगा वो आपके ऊपर से गुजरेगा तो क्या होगा दोस्तों, हवाएं अपना जो दिशा है वो बदल लेगी और जो पड़ोस में से मधुमक्खियों के भिन भिनाने की आवाज़ आ रही है वो रुक जाएगी और कैट भी जग जाएगी और वो अंगड़ाई लेने लग जाएगी और आपका भी ध्यान जो है दो क्या हो जाएगा, भंग हो जाएगा। अगर आप समय रहते देख लोगे तो आपको क्या दिखाई देगा, एक मोर दिखाई देगा। To shut those dark glowing eyes, to shut मतलब बंद करना उन काली चमकदार आंखों को, वॉयलेट फ्रिंज्ड जो क्या होगी दोस्तों, बैंगनी कलर की, और फ्रिंज्ड का मतलब होता दोस्तों झालरदार, विथ गोल्डन अंबर, क्या होगा, विथ गोल्डन अंबर। जब अपन मोर की पंख देखते हैं दोस्तों तो वो झालरदार अपन को जो है वो दिखाई पड़ती है। वो क्या है, it is the it is the tail, वो उसकी पूंछ है, दैट हैज़ टू ब्लिंक, जिसे क्या करना पड़ता है, झपकना पड़ता है। फॉर आइज, That are always open. अब इसकी पूंछ को, इसकी टेल को क्या, किस, क्या बना दिया है दोस्तों, आइस से बना दिया है, आंखें बना दिया है, जो आंखें कभी क्या नहीं होती, बंद नहीं होती, लेकिन फिर भी आपको वो ऐसे प्रतीत होगी जैसे कि वो क्या कर रही हो, ब्लिंक कर रही हो। तो दोस्तों ये थी अपनी आज की poetry the peacock, composed by Sujata Bhatt. तो उम्मीद करूँगा कि आपको ये poetry हिंदी में इसकी एक्सप्लेनेशन अच्छे से समझ में आ गई होगी। और अगली जो poetry है दोस्तों वो अपन कल पढ़ेंगे। तो तब तक के लिए आपको क्या करना है, अगर आपको poetry पसंद आई है तो इसे लाइक करना है, कमेंट करके बताना है, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं इस पर इलेवेंथ ट्वेल्थ क्लास की सारी की सारी जो poetry है दोस्तों वो अच्छे और इजी शब्दों में क्या करने वाला हूँ, अपलोड करने वाला हूँ। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye, thank you very much, have a good night.